जम्मू आ गए, दिल्ली आ गए, अलग अलग जगह पे आ गए।
कुछ बच्चियों की किस्मत
और अभी सरकार उनको कह रही है कि फिर से हम सेटल।
मेरी बात समझ गए क्या सबके साथ मर्डर हो जाता है? क्या सारी बहुएँ जला के मार दी जाती?
नमस्कार दोस्तों, मैं Vijendra Singh Parmar Pahuja law academy में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम एक ऐसा विषय डिस्कस करने जा रहे हैं जो करीब पिछले एक दो महीने से काफ़ी चर्चा का विषय है, या मैं कहूं कि विवाद का विषय है। कारण क्या है इस विवाद की वजह और ये वास्तव में विवाद क्या है, इसको आज हम समझेंगे। आप मेरे पीछे एक टॉपिक देख पा रहे होंगे, Waqf act amendment and its relevancy. जी हाँ, मोदी सरकार ने एक बिल अमेंड बिल इंट्रोड्यूस करवाया वक्फ एक्ट में अमेंडमेंट करने के लिए। क्या आवश्यकता इसकी पड़ी और यही है मूल विवाद की जड़। तो सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि वक्फ होता क्या है। देखिए, वक्फ एक अरबी भाषा का शब्द है, इसका अर्थ होता है अल्लाह के लिए या खुदा के लिए या सार्वजनिक प्रयोजनों के लिए समर्पित की गई कोई भी संपत्ति। कोई भी मुस्लिम व्यक्ति अपनी संपत्ति को जब अर्पित कर देता है, दान स्वरूप दे देता है अल्लाह के नाम पर, या फिर ऐसे प्रयोजनों के लिए जो कि पब्लिक के लिए उपयोग हो, ऐसे प्रयोजनों के लिए। ये संपत्ति कैसी हो सकती है? ये संपत्ति चल हो सकती है, ये संपत्ति अचल हो सकती है। फिर विवाद क्या है, इशू क्या है? इशू ये है कि पिछले कुछ समय से ये आरोप लगते रहे हैं वक्फ बोर्ड पे कि भारत में आज इंडियन रेलवे और रक्षा मंत्रालय को छोड़कर तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा संपत्ति यदि कोई होल्ड कर रहा है तो वो है वक्फ बोर्ड। तब सरकार ने इस विषय में चिंता दर्शित करते हुए ये कहा कि अब इसके कुछ नियमों में, कायदों में क्या किया जाए, संशोधन किया जाए। अभी तक क्या इसके लिए कोई कानून नहीं था? जी हाँ, अभी भी इसके लिए कानून था। अभी जो कानून था उसे हम बोलते हैं वक्फ एक्ट 1995, 1995 का एक कानून था। अब उसी कानून में संशोधन करने की प्रक्रिया के लिए यह बिल लाया गया, यह बिल इंट्रोड्यूस किया गया और तभी से इस विवाद ने जन्म लिया। कारण क्या था? कुछ ऐसे मेजर की पॉइंट्स हैं जिन पर जो सामान्यतः मुस्लिम धर्म के जो लोग हैं वो इस पर जो है विवाद का विषय कहीं ना कहीं वो आया है। कारण उसका ये है, सबसे पहले हम समझते हैं कुछ मेजर प्रोविजन इसमें करने की कोशिश की गई है। देखिए, पहले ये था कि कोई भी व्यक्ति, मुस्लिम या नॉन मुस्लिम, कोई भी व्यक्ति हो, वो जो है वक्फ में अपनी संपत्ति को दान कर सकता था। लेकिन अब एक प्रोविजन इसमें किया जा रहा है कि कोई भी व्यक्ति जब तक कम से कम पांच साल तक वो मुस्लिम ना रहा हो, वो वक्फ बोर्ड में संपत्ति को दान नहीं कर सकता। दूसरी समस्या ये थी कि क्या कोई भी संपत्ति सरकार की है या वक्फ भूमि की है, वक्फ बोर्ड की है, तब उसका डिसीजन जो होता था वक्फ बोर्ड के सदस्य करते थे। लेकिन अब वहां पर परिवर्तन करके किया जा रहा है कि डिसीजन ये किया जाएगा उस संबंधित जिले के कलेक्टर के द्वारा कि वह संपत्ति वक्फ बोर्ड में आती है, वक्फ बोर्ड की है, या फिर वह सरकार की संपत्ति है।
इसके अलावा जो मेजर दूसरा एक पॉइंट है जिसका भी काफी विरोध किया जा रहा है वो ये है कि वक्फ बोर्ड में दो महिलाएं कम से कम शामिल की जाएंगी और दो कम से कम गैर मुस्लिम लोग, जी हाँ गैर मुस्लिम लोग भी इसमें शामिल किए जाएंगे। तो ये कुछ मेन बातें हैं जिनसे, जिनके कारण इस एक्ट का विरोध हो रहा है। और एक महत्वपूर्ण बात और है वो ये है कि अब ये भी कहा गया है कि जब ये एक्ट लागू हो जाएगा तो उसके विद इन सिक्स मंथ जो भी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है उनका तो रजिस्ट्रेशन करवाना ही पड़ेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, नई प्रॉपर्टी जब भी कोई व्यक्ति मुस-, अ, वक्फ बोर्ड के फेवर में, अ, देता है, दान करता है, तो उसका एक वक्फनामा बनवाया जाएगा और उसको रजिस्टर्ड भी करवाया जाएगा। तो इन एक कुछ प्रावधानों का विरोध जो है एक समुदाय विशेष द्वारा किया जा रहा है। अब देखते हैं अभी आगे आगे कानून बन पाता है या नहीं बन पाता, या यदि बन पाता है तो किन संशोधनों के साथ ये दोनों हाउसेज से पास होता है। धन्यवाद।
Subscribe for more content.